Hello friends, welcome back to my channel. aaj mai बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पेड़ा की रेसिपी share kr रही हूँ। बहुत जल्दी से बन जाती है, खाने में जितना टेस्टी है उतना ही आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ एक कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ एक कप मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है, इसलिए मैं इसे तीन मिनट के लिए रोस्ट करूँगी ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो गैस की फ्लेम हाई मीडियम करके आप इसे भून सकते हैं। ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है, बस हल्का सा रोस्ट करना है ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तीन मिनट मुझे हो चुके हैं भूनते हुए और इसका देखिए इस तरीके से छिलका उतार कर देखेंगे, छिलका जैसे उतर जाता है तो यानी कि हमारी परफेक्टली मूंगफली भुन गई है। तो मैंने एक थाली ली है और सारी मूंगफली इसमें मैं ऐड कर लूँगी और इसे पंखे की हवा में ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो 10 मिनट के बाद मैंने इसे देखा तो बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब इसके छिलके हम उतार लेते हैं। तो ऐसे दोनों हाथों से मसल मसल के मैं छिलकों को उतार लूँगी। आप चाहे तो कपड़े में रख के इसे मसल सकते हैं, मगर मुझे ऐसे करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है तो मैं इसीलिए हाथों से ही छिलकों को उतारूँगी। और देखिए ऐसे खोल वाली थाली ली है मैंने और इसे देखिए जो छिलका होगा अच्छे से हम छान लेंगे और दोनों हाथों में मूँगफली को लेके फूंक मार के इसका छिलका हटा देंगे, क्योंकि छिलके बहुत ज़्यादा हल्के होते हैं मूंगफली के, तो इजीली वो हट जाते हैं। ये देखिए, तो मैंने थोड़े से मूंगफली के छिलके रहने दिए और बाकी के उतार लिए हैं ताकि पेड़ों का कलर एकदम परफेक्ट आए बिना कलर यूज़ किए। तो ये तो देखिए मूंगफली हमारी साफ़ होके रेडी है। तो वही कढ़ाई जिसमें मूंगफली भुनी है, हम दोबारा से मूंगफली इसमें ऐड कर देंगे। और जिस कप से हमने मेज़र किया था मूंगफली को, उसी कटोरी से मैं मेज़र कर रही हूँ एक कटोरी चीनी। अब हमें क्या करना है, चीनी को करना है मेल्ट। तो गैस की फ्लेम आपने ज़्यादा हाई रखनी है ताकि जल्दी से ये मेल्टेड फॉर्म में होना चीनी हमारी शुरू हो जाए। तो अभी गैस की फ्लेम हाई है, तो धीरे धीरे जब कढ़ाई अच्छे से हमारी गर्म होगी चीनी अपने आप मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। चीनी को मेल्ट होने में दो से तीन मिनट लगेंगे, तो गैस की फ्लेम को हाई रखिएगा। जब ये मेल्टेड फॉर्म में होना शुरू हो जाए तब आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। तो देखिए हल्के हल्के से चीनी मेल्टेड होना शुरू हो गई है। तो मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ पानी, एक चम्मच पानी ऐड करूँगी ताकि मूंग इस चीनी और मूंगफली में थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाए और चीनी जल्दी से मेल्ट होना शुरू हो जाए। तो जैसे ही मैंने पानी ऐड किया, चीनी देखिए मेल्टेड फॉर्म में होना शुरू हो गई है। अब देखिए मूंगफली का कलर भी पहले से चेंज हो रहा है। पहले वाइट थी मूंगफली और हल्का सा ब्राउनिश कलर आ रहा है। इससे कलर बहुत अच्छा आता है पेड़ों का। आप चाहें तो इसका छिलका बिना उतारे भी इसे रेडी कर सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। मैंने थोड़े से छिलके वैसे ही उतार लिए, आप चाहे तो बिना उतारे भी बना सकते हैं। और देखिए चार मिनट हो गए हैं, बिल्कुल चीनी मेल्टेड हो गई है। देखिए बिल्कुल भी आपको चीनी नहीं दिखेगी। तो फटाफट से गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसे एक थाली में निकाल लेंगे।
थाली में पहले घी लगा लीजिएगा, अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा, उसके बाद इसे इसमें निकालिएगा, वरना क्या होता है ये चिपक जाता है और जब ठंडा हो जाएगा तो ये इजीली निकल जाएगा। तो 10 मिनट के बाद मैंने देखिए ठंडा कर लिया था इसे, तब दिखा रही हूँ आपको। अच्छे से ठंडा हो गया। अब इसे हम एक चम्मच की हेल्प से निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो अच्छे से पहले ग्रीस कर लीजिएगा थाली को, या आप बटर पेपर भी लगा सकते हैं अगर आपके पास हो तो। और एक मिक्सी का जार ले रही हूँ, उसमें मैं सारी मूंगफली ऐड कर दूँगी ऐसे तोड़ तोड़ के, और इसको हमने बिल्कुल पाउडर से फॉर्म में पीस लेना है। इसे आप थोड़ा तोड़ कर ही ऐड करिएगा मिक्सी के जार में और इसे क्रश कर लीजिए। और ये देखिए बिल्कुल पाउडर फॉर्म में पीस के तैयार है। तो इसे मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ और सारी मूंगफली को मैंने ऐसे पीस के रेडी कर लिया है। जो कढ़ाई में हम मूंगफली भून रहे थे उसी कढ़ाई में हम ऐड कर रहे हैं एक कटोरी मिल्क। दो चम्मच मिल्क मैंने इस कटोरी में रख लिया था और इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप मिल्क पाउडर। किसी भी कंपनी, किसी भी ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हैं मिल्क पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें, तो इसीलिए मैं मिक्सर से मिक्स कर रही हूँ ताकि बिल्कुल लम्स फ्री बन जाए ये दूध। और गैस पे मैंने दूध पहले ही रखा हुआ है, दूध अच्छे से गर्म हो गया है, उसमें अच्छा सा उबाल आ रहा है। तो हम ये मिक्सचर अब उसमें ऐड करेंगे। तो पहले एक बार दूध को चला लेते हैं। देखिए अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब इसमें मैं ये मिक्सचर ऐड कर देती हूँ और फिर से एक बार इसे चला लेंगे। देखेंगे इसमें लम्स तो नहीं है, तो देखिए बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं मूंगफली का जो हमने पाउडर बना के रेडी किया था वो पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें भी हमें ध्यान रखना है कि इस पाउडर में भी बिल्कुल भी लम्स ना पड़े, इसलिए थोड़ा थोड़ा ऐड करके आप मिक्स करते रहिए। अगर आप बिगनर्स भी हो, इसी ट्रिक से आप ये रेसिपी बना रहे हो तो बिल्कुल परफेक्टली बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाकर ज़रूर खाएंगे। तो जैसे ही पाउडर हम इसमें ऐड करते हैं, दूध धीरे धीरे से थिक होना शुरू हो जाता है। लगातार हम चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को ध्यान रखिएगा, मीडियम रखिएगा। तेज़ आंच पे इसे ना मिक्स करें वरना इसके जलने का भी डर रहेगा, तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो देखिए धीरे धीरे ये ड्राई होना शुरू हो गया है, ठंडा होके और भी ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। तो हमें इसे कब तक पकाना है, जब तक ये अपने आप कढ़ाई को ना छोड़े। जैसे जैसे ये पक जाएगा बिल्कुल परफेक्टली, हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, वो अपने आप कढ़ाई के पैन को छोड़ देगा। देखिए इस तरीके से तो अच्छे से पक गया है ये, अपने आप ही देखिए कढ़ाई के पैन को देखिए छोड़ रहा है, ये देखिए। तो इस कंसिस्टेंसी का हमें बना के तैयार करना है। ये देखिए बिल्कुल भी कढ़ाई में लग नहीं रहा और इजीली देखिए ये हट रहा है, तो यानी कि बिल्कुल परफेक्ट है। इस टाइम पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे एक बर्तन में निकाल के थोड़ा सा कर लेंगे ठंडा। तो ये ठंडा मैंने कर लिया था पंखे की हवा में, और पेड़ों की शेप दे देंगे हम इस तरीके से, और एक बादाम लगा के इसे गार्निश कर देंगे। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना, बिल्कुल मथुरा वाले पेड़े बन के तैयार हैं। जन्माष्टमी पे आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है, साथ ही में खाने में बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस जन्माष्टमी पे ये पेड़े ज़रूर बनाएं। तो मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।